शेनमान जी का एक लक्ष है रावण के पास पहुचा जाए तो सोचे कि हम कोई विआईपी गेश्ट तो है नहीं कि फूल माला पहना के सब हमको ले जाएंगे फिर कुछ उत्पात करो कि सब पकड़ के हमको रावण के पास ले जाए तो पहले से मन में विचार करके उत्पात करना है चले बाग में बाबा कहते हैं चले उनाई सिर पैठे उबागा फल खाए सितर तो रह लागा रहे तहां बहु भट रखवारे रहे तहां बहु भट रखवारे हरमान जी गैँब पहले छक के खाया पेट भर के चार रखवालों को पकड के अभी आधा रखड़ी थे तो पूछे और बाकी सब कहा हैं बोले सब मर गए हमें बचे चार अच्छा तुम जाओ रावन को बोलो मैं आ गया हूँ जाओ छोड़ दिया चारों पहुचे रावन के पाद रावन पूछा तुम लो कौन हो रखवाले सरकार असोक बाठी का के यहां क्या करने आये हो तो ले अरे आ गये तो बची जाएगा नाथ एक आवा कपी भारी तेही असोक बाठी का उजारी खाय से फलर विट पउपारे रक्षक मर्द मर्द महिदारे बहुत भारी कपी आया है फल खाया सारा असोक बाठी का समाप्स कर दिया जितना मेंटेनेंस में खर्चा किया था आपने माटी मिला दिया सब हतम रावन बला तुम लोग क्या करते हम लोग है यह तो कहिए बच गए तो आ गए रगड रगड के मारा सबको हमको छोड़ा केवल आपको बताने के लिए अब हम जाएंगे नहीं जाने पर पूरा कर देगा रावन सुना अचाओ कपी आया है तुरंच सुनि रावन पठ़य भट नाना सुनि रावन पठ़य भट नाना ती नहीं देखि गर जेव हनुपाना प्रावण ने भटों को भेजा, इन में से कुछ डरपोक भट थे, सुने की रखवालों ने कहा है पकड के माटी में रगण रगण के माट, इतने डर गए कि वो हनमान जी के पास गय ही नहीं, पहले खिप गए, बोले ये लोग जाएंगे, बचेंगे तो हम जाएंगे, मर जा हनमान जी के पास जितने भट गएं, हनमान जी विशाल ब्रिक्षों खाड लिए, और जैसे माईलो घर में जाडू लगाती है न, एर राक्षस आते गए भट और हनमान जी भटा भट निपताते गए सको, सब रजनी चरक पिसंघारे, सब रजनी चरक पिसंघारे, पिछे मर गए, समर गए, राण भोला, तुम कैसे बज गए? हम तो गहने तो जीप गए से पहने अचसे, रगण के मारा नहीं, इस बार इस टायल बदल दिया, ज्वारू लगा, रगणा नहीं, इस बार ज्वारू लगा है, अच्छा, अब क्या करें, तब अकyttा कि रावन का अक्षय कुमार में सत्रुता थी बाली का बेटा अंगज और अक्षय कुमार रावण का बेटा वो बाप दोनों भले मित्रु थे इन दोनों की सत्रुता थी अंगज जानते से जाऊंगा तो माट डलेगा हनमान जी जब लंका के लिए चले न अंगजी ने हनमान जी से का हनमान जी और किसी को भले मत मारियेगा अक्षय कुमरवा मिले उसको जरूर मारियेगा उसी के कारण में ने जा रहा है अक्षय कुमार को रावण ने बुलाया और कहा बेटा तुम जाओ बावा कहते हैं अक्षय कुमार हनवान जी ने दो तिन निशाचनों को हाथ में दवा के रखा था पहचान पूछने के लिए अक्ष कुमार जैसे हैं हमारा एक तबढा किसको राक्ष को कर वह जल्दी पताता कौन पतार कौन है ऑच्छ कुमार पूरा का पूरा बिख्ष आवत देखि पिटाप कही तरजा दाउर पड़े अक्षे कुमार सोच नहीं पाया करेगा क्या तब तक जा के हरुमानझी पूरा का पूरा बिख्ष अक्षे कुमार के नस्परते मारे जेशरी दा हो चिपट के मर गया उसी में अक्षे कुमार तो मर गया अब इसके साथ सुभट आए थे पहले रावन ने भटों को भेजा अन्मान जी ने मार दिया अब उनसे बड़ी योधा सुभट आए थे हन्मान जी तो पहले अपना दहसत बना रहे इसके लिए पुष को पकड़ के मारना सुरू किये बाकी सारे राक्षास लगे जरने हमको मत मारिये अन्मानी बले चुपचा बैठोंके इधम बैठेंगे सारे राक्षासों को बिठाया